कोविड 19 के चलते वैश्विक स्तर पर लॉकडाउन लगा हुआ है। लॉकडाउन होने की वजह से लोगों को रोजगार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। कई ऐसे लोग हैं जिनकी नौकरियां भी चली गई हैं, वहीं देशों की अर्थव्यवस्था भी डगमगा रही है। इसके बावजूद भी सभी देशों की सरकार अपने नागरिकों के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। नागरिकों को बचाने के लिए दुनिया के कई देशों ने आर्थिक पैकेज का ऐलान किया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में आर्थिक पैकेज का ऐलान किया था और जिसके बारे में वित्त मंत्री nirmala sitharaman पिछले दो दिनों से जानकारी दे रही हैं। भारत सरकार ने अपने नागरिकों के लिए 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज का ऐलान किया है और ये भारतीय जीडीपी का 10% है। और भी कई देश हैं जिन्होंने अपने यहाँ आर्थिक पैकेज का ऐलान किया है। हम आपको बताते हैं कि किस देश ने अपनी जीडीपी का कितना फीसदी हिस्सा जनता की सुविधा के लिए आर्थिक पैकेज के तौर पर ऐलान किया है। सबसे पहले बात करते हैं उस देश की जहां से ये वायरस शुरू हुआ। दुनिया भर के तमाम देशों की अर्थव्यवस्था को एक बड़ा झटका लगा महामारी कोरोना की वजह से, और महामारी कोरोना ने चीन को पूरी तरह तहस-नहस कर दिया और इसके बाद चीन ने अपनी अर्थव्यवस्था को संभालते हुए नागरिकों की सुविधा के लिए अपनी जीडीपी का 3.8% आर्थिक पैकेज का ऐलान किया। वहीं महाशक्ति अमेरिका की बात करें तो अमेरिका ने अपने देश के नागरिकों के लिए जीडीपी का 13% हिस्सा आर्थिक पैकेज के तौर पर ऐलान किया। भारत में जहां नागरिकों की सुविधाओं का ध्यान रखने की पूरी कोशिश की जा रही है, वहीं सरकार ने जीडीपी का 10% हिस्सा यानी कि 20 लाख करोड़ का आर्थिक पैकेज दिया है। वहीं जापान ने आर्थिक पैकेज के तौर पर जीडीपी का 21.1% हिस्सा दिया। स्वीडन की सरकार ने आर्थिक पैकेज के तौर पर जीडीपी का 12% हिस्सा नागरिकों को दिया है। जर्मनी सरकार ने जीडीपी के 10.7% हिस्से का आर्थिक पैकेज के तौर पर ऐलान किया है। फ्रांस ने जीडीपी का 9.3% आर्थिक पैकेज दिया है। स्पेन ने 7.3% आर्थिक पैकेज का ऐलान किया है। इटली ने 5.7% जीडीपी के हिस्से का आर्थिक पैकेज दिया है। वहीं ब्रिटेन ने 5% आर्थिक पैकेज का ऐलान किया है। कुछ रिपोर्ट्स के आधार पर इन आंकड़ों को बताया जा रहा है, जहां तमाम देश कोरोना से नागरिकों को बचाने के लिए और उन्हें सारी सुविधाएं देने के लिए आर्थिक पैकेज का ऐलान कर रहे हैं, तो सभी का कर्तव्य बनता है कि वो भी सरकार का साथ दे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.